अलो दोस्तों वेलकम टू माई यूटूब चैनल आज आप लोगों को में दिखाऊंगी विलेज का मरिंग रूटीन मतलब सुभा सुभा हम लोग क्या क्या काम करते हैं वही सब में दिखाऊंगी तब चलिए देखते हैं यह देखे सुभा हो गया है और मेरे मम्मी एक बाल् लगाते हैं और आप लोगो सोच रहे होंगे कि यह गोबर का पानी क्यों डालते हैं वह तो नहीं पड़ता है और हम लोग जब चोटी थे तब से हम लोग यह देखा रहे हैं कि मम्मी ऐसे डालती है सुभा और वह तो मम्मी को पूछना पड़ेगा कि उसका रिजन क्या है क जब गोबर का पानी डालते हैं वह नहीं पड़ता है और देखिए हमारे घर में यह चोटा-चोटा मूर्गी भी है और फिर ममी गोबर्षे जहां पे जो हम लोग का मिट्टी वाला प्लेस है दर्वाजय के सामने ही वहां पे गोबर्षे लिप रही है हार सुभा यह गोब माईके में रहती थी तब मैं इसब काम करती थी ममी से सीख कर इस हो गया है लिपना फिर ममी ध्याड़ लगा रही है आप लोग सोच रहे होंगे दिखिए उसका ममी काम कर रही है और यह वीडियो बना रहे एक्टोलि क्या है ना में एक दिन के लिए माईके गई थी तो ममी मैं बोली कि इते लो इन बड़िये बनाओ और उस सुबा का जो काम सब है वो सब आप लोगों के साथ में सेयर करने के लिए इस सब बड़िये बनाए हूँ जिसके बाद ममी जादू लगा रही है हम लोग इसे सुबा जाडू लगाते हैं सुबा समदू बर लगाते हैं जाडू लगाना कम्प्लीट हो गया है पिर यहां पे मेरे पापा सोय थे खट्या में और ममी यहर में नीचे सोय थे तो जितने भी सब बेड़िये रहा था इसको ममी यह भी उठा रही है पिर यहां पे घावी बर्तन सारे लेकर आगे है दोने के लिए तो सारे बर्तन को दोएगी हम लोग का गर में तो इसे हम लोग बर्तन दोते हैं नल के पास लेकर आते हैं और वहां पे हम लोग रखे हैं और फिर इसे करके हम लोग दोते हैं कि देखिए आपर मां चलेगी है मेरे भाबे देखिए इनका बर्तन दोना कंप्लेट हो गया है कि देखिए फिर भाबी बर्तन दों के नहाने चलेगी यहां पर मम्मी गाई और बचड़ा को निकल के यहां पर बांदी है और यहां पर यह गाई का मतलब गाई को हम लोग जहां पर बानते हैं उसी घर क्या बोलते हैं हिंदी बहुत नहीं पता है मुझे और आप लोग प्लीज कमेट करके बताएं इंग्लिश में तो काव सेड़ बोलते हैं तो यहां पर ममी साप कर यह सारे गुबर को उठा रही है उसके पर यह जाड़ो लगा के क्लेन करेगी देखिए गुबर पेकने ममी गई है साइड में हम लोग उसको रखते हैं उसके बाइव खाद बन जाता है तो फिर हम लोग खेती में डालते हैं इसको फिर यह जाड़ो लगा रही है देखिए यह सब काम हम लोग सुबा ही कर लेते हैं यहाँ पिश्वा जाओ नहाकर आई है और अभी है चुला में गोबर से के लिप रहे चुला को और हम लोग ऐसे ही चुला को भुट रए जैसे ग्यास को चॉस्टे ना कोई कपड़ा से पाणी लेके तो यह हम लोग का गाउं में तो चुला होता है तो इसको हम लोग गोबर से लिपते है और प्लीज कमेंट करके बताईए किस किस के घर में ऐसे चुला है और अगर जो भी चुला नहीं देखे हैं प्लीज यह देख लिजे यह हम लोग का गाउं का चुला है गाउं में ममी चुला बनाती है उसमें हम लोगाना पकाते हैं रग्ड़ी से और फिर अपेभावी असुवा का ब्रीक फास्ट में गया इसे उसमें ठोड़ा से राउंड राउंड दुमां देते हैं और आप लोग कैसे बनाते हैं प्रिस कमेंक करें बताएगा अगर जिवा का डेक फ़स्ट है आप लोग अगर मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्रेब किजेगा और जो साइड में बेल आइक यह देखिए हम लोग का चिला रूटी बनके रेडी हो गया अभी चलिए खाते हैं तो यह देखिए चिला रूटी बन गया है यहां पर भावी मुझे तीन टू चिला रूटी दी थी और मैं इसको खा रही हूँ ज्यादा हो गया था मेरे लिए तो मैं एक टू बापस कर दी थी देखिए यह बहुत ही टेस्टी बना था आपले भी बनाई एक बार तो फीर भावी पतरी कर गजे यह बनाने के लिए लिए यहीर वो तील का जो पीड़ होता है उसको शुखा कि इम लूग जलाते हैं जिस से लिग खाणा बना पकाते हैं लीज काना पकाना अ हो गया फीर इह पे सब्रेश को पाने के लिए मसाल्य पीछ रही है हम लोग गायों मेंअ सिलवर कि ममी को लेने तो पापा मचली पकड़ने गए थे मचली लेकर आये हैं तो इसके लिए यह मसाला पिसा जा रहा है फिर ममी भावी सब्जी बनाएगी तो देखिए हम लोग का गाउं में सुभास इसी सब काम होता है आप लोग कि भी अगर यह वीडियो पसंद आये तो प्ली और यही मचली आपको दिखाना चाहती थी और जब बना रही थी सब्जी तब तो उनमे नहाने चली गए थी यही देखिए यह वाला सब्जी में यही वाला मचली मेरे पापा पकड़के लाए हैं यही देखिए यहें देसी मचली